An electric bulb rated 50 watt comma 200 volt, एक बल्ब है आपके पास, उस बल्ब की मार्किंग आपको कर रखी है कंपनी ने 50 watt comma 200 volt is connected across a 100 volt supply, लेकिन इस बल्ब को आपने 100 वोल्ट सप्लाई के अक्रॉस कनेक्ट किया हुआ है। The power dissipation of the bulb, bulb की कितनी पावर डिसिपेटेड होगी, तो ऑफकोर्स हम लोग पहले बल्ब का रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं, जो भी रेजिस्टेंस आएगा और पावर का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, V square upon R. V तो हमें क्या दिख रहा है, सप्लाई वोल्टेज इज 100 वोल्ट, तो 100 इंटू 100। अब सारा काम किसका हो गया, रेजिस्टेंस का हो गया। So resistance we will calculate by the same formula, P equal to V square by R, R equal to V square by P. Company ने कहा अगर आप 200 वोल्टेज लगाते हो 200 इंटू 200 तो आपको पावर मिलती है 50 की, तो जो रेजिस्टेंस की वैल्यू आएगी 0 से 0 कैंसिल, 5 से काटा 4, तो resistance will be 800 ohm. So here we will put it is 800, 0 से 0 कैंसिल, 0 से 0 cancel. So power is given by, आगे फ-, और भी सोल्व कर लेते हैं हम लोग उसको, 4 टू जा 8, 4 से काटा 25, 25 by 2 means 12.5 watt. तो right answer of the problem is the option 1, that is 12.5 watt.